नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर, रिया सिन्हा आपके साथ है। बात करेंगे महिलाओं के द्वारा खेले जाने वाले विक्टिम कार्ड की और उसके शिकार की। चार पुरुष, चार कहानियां हम आपको बताएंगे और इन चार पुरुषों को सजा मिली है सिर्फ पुरुष होने का। क्या है, कैसे है, ये चार कहानियां बहुत कुछ बयां करती है। लेकिन उससे पहले हम उसके बारे में बात करते हैं जो आजकल खूब चर्चा में है। लखनऊ गर्ल, आपको याद होगा, जो उछल उछल कर कैब ड्राइवर को थप्पड़ मारती है। वीडियो वायरल होता है और सच्चाई भी सामने आती है जब सीसीटीवी फुटेज निकाले जाते हैं। और अब देश की पूरी जनता, सभी जनता यह जानती है कि इसकी सच्चाई क्या है, किस प्रकार से महिला ने महिला होने का फ़ायदा उठाया है और पुरुष को पुरुष होने की सज़ा मिली है। तो चलिए बाकी चार कहानियों की तरफ रुख करते हैं। तो पहली कहानी आपको याद होगा, ये कहानी है 23 अगस्त 2015 की, जहां पर ट्रैफिक में ही एक पुरुष के साथ बकझक हो जाती है। वो पुरुष वहां से तो चला जाता है उस वक्त, लेकिन उसके बाद वो लड़की ट्विटर पर कुछ ट्वीट करती है और लड़की का नाम भी हम आपको बता देते हैं, जसलीन। लड़के का नाम सरबजीत। जसलीन ने सरबजीत के खिलाफ ट्विटर पर कुछ शब्द लिखे रहते हैं और उसके बाद एफआईआर भी दर्ज करवाई जाती है और सरबजीत की करियर वहीं पे टूटने लगती है, क्योंकि इसमें बड़े-बड़े लोग शामिल हो जाते हैं, दिल्ली के सीएम भी इसमें शामिल हो जाते हैं और उसे वो भी इन चीज़ को रीट्वीट करते हैं। जसलीन तो झूठे आरोप लगाकर विदेश चली गई, लेकिन इससे उनकी ज़िंदगी पूरी तरह से बदल गई। इनके पापा को हार्ट अटैक आ गया, मम्मी ब्लड प्रेशर की मरीज़ थी और इनकी नौकरी चली गई। इन्हें लोग दरिंदा घोषित करने लगे, इनकी नौकरी चली गई। और निर्दोष साबित होने के बाद सरबजीत ने जब जसलीन के खिलाफ केस किया तो उनके वकील अमीश अग्रवाल कहते हैं कि झूठों आरोपों के लिए जसलीन कौर को जेल होनी चाहिए। साथ ही सरबजीत को जिस प्रताड़ना का सामना करना पड़ा उसके लिए हर्जाना मिलना चाहिए। आपको बता देते हैं कि इस मामले में जब यह ट्वीट में आया था सामने तो अरविंद केजरीवाल समेत कई बड़े हस्तियों ने इसे रीट्वीट किया था, लेकिन जब सच्चाई सामने आई तो क्या हुआ ये आपकी आंखों के सामने है। चलिए दूसरी घटना की तरफ रुख लेते हैं। फूड डिलीवरी में देरी पर बहस हुई थी और उसके बाद फूड डिलीवरी वाले पर मारपीट का आरोप उस महिला ने लगाया था। आपको याद होगा कि क्या कुछ पूरी घटना हुई थी। तो bengaluru की हितेशा थी जिसने 10 मार्च को फूड ऑर्डर किया था और सोशल मीडिया पर उसने एक वीडियो शेयर कर दिया कि किस प्रकार से उस पर जो है डिलीवरी बॉय के द्वारा ऐसे जुल्म किए गए हैं, उस पर मारपीट का आरोप लगाया गया। लेकिन जब सच्चाई सामने आई तो फिर सब दंग के दंग रह गए। सच्चाई कुछ और निकली। कुछ दिन बाद डिलीवरी बॉय कामराज ने अपना पक्ष जब रखा, बारिश की वजह से डिलीवरी लेट हुई थी। इसके बाद युवती ने ऑर्डर के बदले पैसे देने से इनकार कर दिया और खाना भी वापस नहीं कर रही थी, यानी कि उनको फ्री में खाना चाहिए था। और इसी चक्कर में पूरा मामला सामने आया था। हुआ क्या, जोमैटो को फाउंडर ने बताया कि डिलीवरी बॉय की रेटिंग पाँच में से 4.75 है। जोमैटो ने कामराज की कानूनी मदद करने का फैसला लिया और इस मामले में लेटेस्ट अपडेट यह है कि हितेशा ने इस मामले को बयान दर्ज नहीं करवाया है। सोशल मीडिया पर बताया कि बेंगलोर छोड़ रही है। पुलिस की तरफ से ये केस बंद किए जाने पर खबरें भी आ रही है। तो ये हुआ है इसमें जोमैटो बॉय का आपको मामला याद होगा। तीसरा मामला, इंस्टाग्राम पर रेप की कोशिश का आरोप लगाया था और सबसे दर्दनाक मामला यही है, लड़के ने सुसाइड ही कर लिया। 2020 में इंटरनेट पर एक स्कैंडल सामने आया, बॉयज लॉकर रूम। इसको मैंने भी एक वीडियो में कवर किया था, इसकी सच्चाई भी कवर की थी। इसमें सामने आया कि सोशल मीडिया पर ग्रुप पर नाबालिग लड़के रेप की बात कर रहे हैं। इससे जुड़ी खबरें पढ़ने के बाद गुरुग्राम के एक नाबालिग ने इंस्टाग्राम पर पोस्ट डाली। उसमें आरोप लगाया कि मानव सिंह ने दो साल पहले उनका रेप करने की कोशिश की और ये पोस्ट वायरल हो गया। मानव को कॉल और मैसेज की भरमार आ गई। ट्रोलिंग के बाद दबाव में दो घंटे के अंदर ही मानव ने ग्यारहवीं मंजिल से कूदकर आत्महत्या कर ली। बाद में सच सामने आया। इंस्टाग्राम आरोप लगाने के बाद युवती ने रेप की कोशिश की कोई पुलिस कंप्लेन नहीं करवाई। मानव के परिवार वाले ने युवती के खिलाफ सुसाइड के लिए उकसाने का आरोप लगाया। पिता का आरोप था कि गुरुग्राम पुलिस ने इस मामले में सही तरीके से जांच नहीं की। इसके बाद ह्यूमन राइट्स कमीशन ने इसकी जांच क्राइम ब्रांच करवाने को कहा। मानव सिंह का केस लड़ रहे वकील वकील का कहना है कि एक झूठे आरोप की वजह से इनकी मृत्यु हुई है, इन्होंने आत्महत्या कर लिया। मेरे क्लाइंट के इकलौते लड़के ने आत्महत्या कर लिया, वो दुनिया में नहीं रहा। चौथा केस और आखिरी केस जो मैं बता रही हूँ, बस की सीट को लेकर विवाद विवाद हुआ था और लड़कियों ने बेल्ट से इस लड़के की पिटाई कर दी थी। दिसंबर 2014 की बात है, रोहतक रोडवेज बस स्टैंड में सोनीपत जाने वाली बस यात्रियों में भरी थी। इसमें कॉलेज से घर लौट रही पूजा और आरती नामक दो बहनें भी सवार थी। कुछ कहा सुने के बाद दोनों बहनों ने तीन युवकों की बेल्ट से पिटाई कर दी। इसी से घटना में वीडियो वायरल हो गया, जिसके बाद इन दोनों बहनों की बहादुरी की कसीदे पड़े गए। युवतियों का आरोप था कि लड़के छिटकासी कर रहे थे। लड़कों को गिरफ्तार गिरफ्तार करके जेल भी भेज दिया गया। और सच्चाई सामने आई कि उस बस में सवार अन्य यात्रियों ने सामने आकर बताया कि मामला छेड़खानी का था ही नहीं, यह सिर्फ एक सर, सीट का विवाद था। ढाई साल तक केस चला। कोर्ट ने मार्च 2017 में रोहतक के आसन गांव के निवासी तीन युवकों को कुलदीप, मोहित और दीपक को बरी कर दिया। हालांकि तब तक लड़कियों ने इंडियन आर्मी ज्वाइन करने का सप लड़कों का इंडियन आर्मी ज्वाइन करने का सपना अधूरा रह गया। सोचिए, वो लड़के जिनका इंडियन आर्मी ज्वाइन करने का सपना था वो छेड़खानी कर सकते थे क्या? एक सीट के चक्कर में उनकी ढाई साल बर्बाद हो गए। तो ये चार कहानियाँ जहाँ पर महिलाओं ने जमकर अपना विक्टिम कार्ड दिखाया, लड़कों को शिकार बनाया, फेमस हुई और उसके बाद बाकी उनकी ज़िंदगियाँ में क्या हुई, कुछ ने जान दे दी, कुछ को बहुत पैसे लग गए, कुछ ने अपनी ज़िंदगी आधी जो है करियर उनकी ख़राब हो गई, कोई जेल में बिता रहे थे। तो ये थी उन चार कहानियाँ, वो चार कहानियाँ जो मैंने आपको बताई है कि किस तरीके से महिलाएं विक्टिम कार्ड प्ले करती हैं और पुरुषों को सज़ा मिलती है केवल पुरुष होने का। तो एक बात याद रखिएगा, हम भी महिला हैं और बाकी जो महिलाओं ने यह सब कार्य किया है, आप भी महिला हैं। ज़रा सोचिए, आपके चक्कर में हम भी बदनाम हो रहे हैं। सब पुरुष एक जैसे नहीं होते हैं, इस बात को ख्याल में रखना बहुत ज़रूरी है। और सिर्फ आप इस बात पर ना उछलें कि महिला सशक्तिकरण हो रहा है, वीडियो शूट हो रहा है तो आप ज़्यादा उत्तेजित हो जाती हैं, उसके बाद अपने बल का प्रयोग करती हैं, ना जाने क्या क्या करती हैं। सामने वाला इंसान पेशेंस दिखाता है, वही अगर वो भी एक थप्पड़ जड़ देता तो सोचिए क्या से क्या हो जाता, वहीं पे उसकी लिंचिंग हो जाती। और अगर कोई पुरुष किसी महिला की गलती पर रोड पर उसे थप्पड़ मार दे और ऐसे बीस थप्पड़ मार देता तो उसे तो वहीं पे अपना जान गंवाना पड़ता। ये होता है यहाँ। तो सही और गलत का फैसला अब हमारे हाथों में है, ऐसे ही किसी के बहकावे में नहीं आना है। कौन सही है कौन गलत है इसका फैसला जेंडर नहीं कर सकता है। जेंडर के बेसिस पे हम ये नहीं सोच सकते कि महिला है तो हमेशा सही ही होगी या पुरुष है तो हमेशा गलत ही होगा या वाइस वर्सा। इस वीडियो में इतना ही, और भी खबरों के लिए बने रहे NewsPR के साथ। धन्यवाद।